तो guys क्याल चाल, hey what's up guys on this side and welcome back to another video ना चैनल और आज की सुडियो में हम बात करेंगे ये मन्त और next month में अपना revenue क्यों कम रहेगा अगर आप यूटूबर हो तो आपको पता ही रहेगा कि आपके analytics में और action में पैसा कम शो होता रहेगा कि इस महिने की कितनी कमाई है और next महिने म मैं बता हैंगा कि क्यों ऐसा हो रहे तो आशा करता आपको वीइडिए अछी लगेगे अगर आपको वीडीयो अची लगते तो वीडियो को लाइक किजिए मेरे चैनल को seconds कॉ स्टार्ट करते है और हम जैसे कि आपको पता है कि आप अपने analytics देखते रहोगे November, December, January Northern менее बड़ागर आप पुराने यूटुबर तो आपको पता रहा है कि अपनी अनिम angry or February में कम क्यों रहती है अगर आपका monetization अभी on हुआ है और आपके अर्णिंग बहुत कम होगे December में अच्छी थी अभी January में कम होगे February में भी कम बता रही है तो यह क्यों हो रहा है जैसे कि YouTube को advertisers देते हैं पैसा, तो advertisers March, April, May, June से पैसा देना चालू होता है, तो budget उसका January में कम रहता है, तो जैसे कि मेरी opinion हो मेरे हिसाब से जब YouTube का जो annual budget रखता है, और नया year स्टार्ट होता है, मार्च से होता है, तो March, April, May, June, July, August में जितनी भी एडस आती है, वो सब देख जो अच्छे-ची एड़ रहती है, तभी स्टार्ट हो जाती है, अभी January, February में कम एड़ रहती है, जो कम पैसे वाली एडस रहती है, वो भी display होती है, इसलिए अपने को पैसा कम मिलता है, यह मेरे हिसाब से है, और में को जितना पता है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जैनिवरी में एडस उतनी आती है, उतने व्यूज आते है, फिर भी अपना पैसा कम रहता है, शायद इसी वज़े से होता है, एडस तो वही आती है, पर जो low budget की रहती है, जो कम पैसे वाली रहती है, वही एडस आती है, अपने वीडियो पे, इसलिए अपने को कम पैसा मि अपने को जैनिवरी, फेबुरुरुरी में, तुव आशा करता है आपको वीडियो अच्छी लगी रहेगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजे, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और कमेट में बता सकते हो कि या आपकी घरनिंग कितनी क झाल झाल